लॉट्स अब स्पेकुलेशन्स और लॉट्स अब रूमर्स के बाद फाइनली 5 अगस्ट से फ्लाइट्स आना शुरू हो गया UAE एन दुबाई के लिए and most congratulations all of you friends क्योंकि जो फ्लाइट था इंडिया से दुबाई के लिए वह successful रीच हो गया और सबी लोग अपने अपने destination पे पहुँच गए और सेम फिंग पकिस्तान से भी है इससे पहले फ्लाइट रिलेटेट बहुत सारे information आते रहे और उत पे changes होते करें लेकिन जो रेसिडेंट फिसा वोल्टर थे वो लोगों को पॉसिबल हुआ कि इंडिया पकिस्तान से कोई फ्लाइट पेसेंजर का नॉर्मली दुबाई पहुचा जहां पे बहुत सरी दुबाई के इंप्लाइज है जो डेसिडेंट विजा ओल्टर है वो लोग फाइनली पहुँच गए और यह एक शुरुवा थे दोस्तों सो कर सकते हैं अपना जॉब सर्च कर सकता है अभी फिलहाल इसके लिए कोई अनॉंस्में नहीं है लेकिन अभी का जू सिच्विशन से अगर जितना भी फ्लाइट आते हैं वो लोगों का आने के बाद का जो पीसीर टेस्ट है उसमें अगर कोई पॉजिटिव नहीं निकलता ह और बबर सब कुछ सही है तो बहुत जल्द इंडिया पाकिस्तन से विजिट विजा एंज निव इंप्लॉइमेंट वीजा होल है वो लोग भी कर सकता है दोस्तों व्स जो लोगों का इंप्लॉयमेंट विजा साहरे सन दोस्त लåग नोगुर्चों होने के बाद से यह फ्ल प्लाइट का टिकिट बुक मत कीजे क्योंकि जब तक कोई अनॉंसमें नहीं आता है तब तक अगर आप प्लाइट बुकिंग कर लेते हो जब तक अगर आप आने ही पाते हो तो उसका जो केंसलेशन से रिफंड नहीं है तो आपका पैसा वेस्ट हो जागार और रिसेडूल कर कि अपना डॉकुमेंट्स अपना पिपर वर्क अपना जितना भी प्रिपरेशन है वो पुरा कंप्लीट करके राके तक ही जब भी फ्लाइट स्टार्ट हो नॉर्मली वीजिट वीजा होल्डर और न्यू इंप्लाइमेंट वीजा होल्डर के लिए तब अप लोग आराम से आके दुबाइ में जॉब सर्च या दुबाइ में जॉब जॉइन कर सकते दोस्तों तो आज की वीडियो में बस एही इंफर्मेशन देना था दोस्तों कि हर बार की तरह इस बार फ्लाइट पोस्पोन और डिले नहीं हुआ है सक्सेस्पली जो पैसेंजर फ्लाइट था वो प्लाइट